1 जनवरी 2004 और उसके बाद में सरकारी नौकरी में आए कर्मचारियों के लिए nps की जगह पर OPS की फिर से बहाली, Rajyasabha से महत्वपूर्ण और ताज़ा अपडेट। दोस्तों 2 फरवरी 2022 को सरकारी कर्मचारियों के लिए nps की जगह पर ओल्ड पेंशन योजना को फिर से बहाल किए जाने के संबंध में Rajyasabha में पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग के द्वारा एक बेहद महत्वपूर्ण जवाब दिया गया है, जिसके बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, सरकारी कर्मचारियों के लिए बेहतर पेंशन योजना के बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएँ। इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें, जिससे आपके दोस्त भी इस बड़ी अपडेट के बारे में जान सकें। तो आइए जान लेते हैं यहाँ पर कि क्या प्रश्न पूछे गए थे और क्या जवाब यहाँ पर पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग के द्वारा दिए गए हैं। तो चार एमपीज के द्वारा ये प्रश्न पूछे गए थे और प्रश्न यहाँ पर इस प्रकार थे कि क्या प्रधानमंत्री 2 दिसंबर 2021 को Rajyasabha में अतारांकित प्रश्न नंबर 605, 610 और 611 के दिए गए उत्तरों को देखेंगे और यह बताने की कृपा करेंगे कि क्या उच्चतम न्यायालय ने यह सुनिश्चित करते हुए न्यायालय पिछले मामलों से अलग रुख नहीं अपनाएगा। विशेष अनुमति याचिका पंद्रह तीन सौ बारह हाइफन पंद्रह तीन सौ इक्कीस ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस और एक सौ पैंसठ सत्तर ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस को 3 जनवरी 2022 को खारिज कर दिया गया है और नई पेंशन योजना के अंतर्गत आने वाले ऐसे अधिक केंद्र सरकारी कर्मचारियों और अधिकारियों को पुरानी पेंशन योजना का लाभ प्रदान की प्रदान करने की स्वीकृति दे दी है, जिनके विज्ञापन 1 जनवरी 2004 से पहले जारी हुए थे और परिणाम घोषित किए गए थे तथा जिन्होंने 31 दिसंबर 2003 के बाद कार्यभार ग्रहण किया था। अगला प्रश्न यहाँ पर यहाँ था कि यदि हाँ तो क्या सरकार उच्चतम न्यायालय के उपयुक्त आदेशों के मद्देनज़र सभी ऐसे अधिकारियों को लाभ देने के लिए अब सामान्य आदेश जारी करेगी, और यदि नहीं तो इसी प्रकार के मामलों के लिए सामान्य आदेश जारी करने के लिए न्यायालयों से कितने आदेशों की जरूरत होगी। तो ये प्रश्न यहाँ पर साफ है कि ऐसे कर्मचारी जिनकी भर्ती के लिए विज्ञापन 1 जनवरी 2004 से पहले जारी हो चुके थे और परिणाम भी घोषित किए जा चुके थे, लेकिन उन्होंने ज्वाइनिंग यहाँ पर 1 जनवरी 2004 के बाद में की थी, तो क्या उन सभी केंद्रीय कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना का लाभ दिया जाएगा। तो यहाँ पर कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा ये जवाब दिए गए हैं कि जी हाँ महोदय, जो याचिका थी उसे खारिज कर दिया गया है और कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना का लाभ देने का आदेश दिया गया है। और अगले दो प्रश्नों का जवाब यहाँ पर था कि वित्त मंत्रालय आर्थिक कार्य विभाग के दिनांक 22 दिसंबर 2003 की अधिसूचना द्वारा राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली यानी कि nps को लागू किया गया था। दिनांक 1 जनवरी 2004 से केंद्र सरकार के सेवा में हुई सभी नई भर्तियों, जिसमें आर्म्ड फोर्सेस को छोड़कर सभी के लिए राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली nps अनिवार्य है। और आगे यहाँ पर कहा गया है कि दिनांक 22 दिसंबर 2003 की अधिसूचना के विशिष्ट उपबंधों को ध्यान में रखते हुए पुरानी पेंशन योजना या फिर राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के तहत कवर किए जाने के लिए पात्रता और निर्धारित करने के लिए रिक्तियों के लिए विज्ञापन की तारीख को प्रासंगिक नहीं माना जाता है। तो अब यहाँ पर एक ये एक ऐसा जवाब यहाँ पर दिया गया है जिसको कि आप बोल सकते हैं कि कहा कहा भी गया है और मना भी यहाँ पर कर दी गई है। लेकिन अब से पहले जो आदेश जारी हुए हैं उनमें ये साफ कर दिया गया है कि जिन भी कर्मचारियों ने कोर्ट का रुख अपनाया था उन सभी को यहाँ पर भर्ती का विज्ञापन की जो तारीख है उसे देखते हुए nps की जगह पर OPS का लाभ देने का आदेश न्यायालय के द्वारा दे दिया गया है। लेकिन यहाँ पर जो जवाब दिया गया है ये जवाब एकदम साफ नहीं है। यहाँ पर कर्मचारियों को एक बार फिर से संशय की स्थिति पैदा हो गई है। तो ये एक बेहद महत्वपूर्ण अपडेट निकल कर आ रही है सरकारी कर्मचारियों के लिए nps की जगह पर OPS की बहाली के संबंध में। इसके बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें।